Hi friends, welcome to MyOnlinePrep YouTube channel. एक और वीडियो लेकर हम फिर हाजिर हैं for revise 67 and 68 BPSC prelims exam. हम इस वीडियो में वर्तमान में बिहार में संवैधानिक पदों पर कौन-कौन लोग आसीन हैं उसकी चर्चा करेंगे। यहाँ से भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं, तो आइए हम शुरुआत करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, बिहार के राज्य चुनाव आयुक्त कौन है? ऑप्शन ए है दीपक प्रसाद, बी है एस के सिंघल, सी है ललित किशोर, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। आंसर हो जाएगा ए, दीपक प्रसाद वर्तमान में state election commission of Bihar हैं। एस के सिंघल कौन है? डीजीपी और बिहार हैं वर्तमान में। ललित किशोर कौन है? Advocate general of, advocate general हैं अभी बिहार के। एडवोकेट जनरल, एडवोकेट जनरल कौन होता है? राज्य का जो है विधि सलाहकार, सरकार का, राज्य सरकार का क्या है? विधि सलाहकार हैं अभी, उसको एडवोकेट जनरल बोला जाता है। और attorney general of India, attorney general of India कौन है? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है? K K Venugopal, K K Venugopal attorney general of India केंद्र सरकार का विधि सलाहकार, विधि सलाहकार होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधानसभा के अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन ए है तेजस्वी यादव, बी है रेणु देवी, सी है विजय कुमार सिन्हा, डी है संजय सिंह। आंसर हो जाएगा विजय सिन्हा। बिहार विधानसभा के अभी वर्तमान में जो स्पीकर हैं, अध्यक्ष हैं, वो कौन है? विजय कुमार सिन्हा। तेजस्वी यादव क्या है? बिहार विधानसभा के विपक्ष के नेता। रेणु देवी कौन है? अभी वर्तमान में डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं। दो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं वर्तमान में, तारक किशोर प्रसाद और रेणु देवी। संजय सिंह कौन है अभी वर्तमान में? बिहार विधान परिषद के जो है विहिप के अध्यक्ष, विहिप जारी करते हैं। विहिप के क्या है अभी? बिहार विधान परिषद के विहिप के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के राज्यपाल कौन है? ए है नीतीश कुमार, बी है फागू चौहान, सी है न्यायमूर्ति संजय करोरी, डी है अवधेश कुमार सिंह। आंसर है बी, फागू चौहान वर्तमान में बिहार के राज्यपाल हैं। राज्यपाल जो है दोस्तों राज्य का संवैधानिक पद, सर्वोच्च संवैधानिक पद होता है, सर्वोच्च संवैधानिक पद होता है। और राष्ट्र का सर्वोच्च संवैधानिक पद केंद्र का वो होता है राष्ट्रपति।
ठीक है दोस्तों, और जो राज्यपाल होता है उसको जो संविधान में भाग छः के आर्टिकल एक सौ तिरपन से एक सौ सड़सठ, वन सिक्सटी सेवन में पावर एंड फंक्शन की बात किया गया है। और राष्ट्रपति का भाग छः में, सॉरी, इसका, इनका भाग पाँच में आर्टिकल बावन से फिफ्टी टू से सेवेंटी एट तक जो है अपॉइंटमेंट पावर फंक्शन की बात किया गया है। न्यायमूर्ति संजय करोली कौन है वर्तमान में? पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं अभी। अवधेश नारायण सिंह कौन है? बिहार विधान परिषद के कार्यवाहक अध्यक्ष हैं। बिहार विधान परिषद के कार्यवाहक अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए है 22 मार्च, बी है 24 मई, सी है 22 मई, डी है 24 मार्च। आंसर हो जाएगा ए, 22 मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है हर साल। और इस साल बिहार दिवस ने 110वीं वर्षगांठ मनाई है, एनिवर्सरी मनाई है। बिहार दिवस 22 मार्च को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 22 मार्च 1912 को ब्रिटिश सरकार के द्वारा बंगाल को बिहार से अलग करने की घोषणा की गई थी, घोषणा। और 1 अप्रैल 1912 को बिहार जो है और उड़ीसा मिलके, उड़ीसा तब बिहार में ही था, कि 1 अप्रैल 1912 को जो है बिहार की स्थापना होती है। बिहार पूर्ण रूपेण जो है बंगाल से अलग होता है। और 1936 में उड़ीसा जो है बिहार से अलग हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो 22 मार्च का जो है इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि इस दिन जो है 22 मार्च 1912 को बंगाल से बिहार की जो है अलग होने की घोषणा ब्रिटिश सरकार को के द्वारा की जाती है, इसीलिए 22 मार्च को बिहार दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के मुख्य सचिव कौन है? ऑप्शन ए है दीपक कुमार, बी है संजय कुमार, सी है चैतन्य प्रसाद, डी है आमिर सुबहानी। मुख्य सचिव आंसर हो जाएगा डी, आमिर सुबहानी। दीपक कुमार कौन है? मुख्यमंत्री के मुख्य सेक्रेटरी। संजय कुमार अभी कौन है? जो कैबिनेट सेक्रेटरी हैं। चैतन्य प्रसाद कौन है? जो है अभी जो है चीफ सेक्रेटरी ऑफ होम है, गृह मंत्रालय के, बिहार के। आमिर सुबहानी दोस्तों उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस ऑफिसर थे, हैं, उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस ऑफिसर हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार राज्य में कितने नए आयुष वेलनेस सेंटर खोले गए हैं? ऑप्शन ए है 900, बी है 400, सी है 700, डी है 500। आंसर हो जाएगा सी 700। बिहार में लोगों में आयुर्वेद, होम्योपैथ और यूनानी चिकित्सा पद्धति के प्रति लोगों के बढ़ते रुझान को देखते हुए बिहार में 700 नए आयुष वेलनेस सेंटर्स खोले गए। आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में दुनिया का सबसे ऊंचा मंदिर कहाँ बनेगा? ऑप्शन ए है पूर्वी चंपारण, बी है शिवहर, सी है पटना, डी है मुंगेर। आंसर हो जाएगा पूर्वी चंपारण। मोतिहारी में बिहार में दुनिया का सबसे ऊंचा मंदिर बनेगा। कितना फीट का? 270 फीट का। बजट कितना निर्धारित किया गया है? 500 करोड़ खर्चे आएंगे। और इस मंदिर, जो मंदिर बन रहा है वो कौन सा मंदिर बन रहा है? रामायण मंदिर का निर्माण हो रहा है। यहाँ पे रामायण मंदिर का निर्माण हो रहा है। और इस मंदिर में एक हॉल बनेगा जिसकी क्षमता जो होगी 20,000 से अधिक होगी, 20,000 या उससे अधिक होगी। इस मंदिर में जो हॉल का जो निर्माण हो रहा है उसमें 20,000 या उससे अधिक बैठने की जो क्षमता होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? बिहार में पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? When is Bihar earth day celebrated? Option A है 10 अगस्त, बी है 9 अगस्त, सी है ए 4 अगस्त, डी है 1 अप्रैल। आंसर हो जाएगा 9 अगस्त। 9 अगस्त को बिहार पृथ्वी दिवस मनाता है, जबकि भारत और तमाम देश जो है पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाता है। तो 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस क्यों मनाता है दोस्तों? क्योंकि इस दिन पर्यावरण के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए दुनिया भर के लोग मनाते हैं इसको। और इसके लिए जो है पृथ्वी के जलवायु परिवर्तन, ग्लोबल वार्मिंग से बचाव के प्रयासों को तेज करना उसके आयोजन का उद्देश्य है। इसकी शुरुआत कब हुई? 1970 में। बिहार नाइन अगस्त को क्यों मनाता है? क्योंकि बिहार में 9 अगस्त को क्रांति दिवस मनाया जाता है। उसके साथ चार, उसके साथ पृथ्वी दिवस मनाने की सरकार ने 4 साल पहले घोषणा की। पृथ्वी दिवस मनाने की घोषणा की कि क्रांति दिवस और पृथ्वी दिवस एक साथ मनाया जाएगा 9 अगस्त को। तो इसकी घोषणा 2018 में की गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार राज्य की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन ए है 1920, बी है 1912, सी है 1764, डी है 2000। आंसर हो जाएगा 1912। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, बिहार राज्य की स्थापना 1 अप्रैल 1912 को हुई थी और उसकी जो घोषणा हुई थी अलग होने की वो 22 मार्च 1912, इसीलिए 22 मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है। उड़ीसा जो है बिहार से 1936 में अलग हो गया। 1912 से लेकर 1936 तक बिहार और उड़ीसा एक ही थे, एक ही राज्य था। और 15 नवंबर 2000 को बिहार से झारखंड अलग हो गया, झारखंड अलग हो गया, याद रखिएगा। तो बिहार राज्य की स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1912। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में निम्नलिखित में से कौन सी दो राज्य भाषाएं हैं? ऑप्शन ए है भोजपुरी मगधी, बी है हिंदी उर्दू, सी है बिहार उर्दू बिहारी उर्दू, डी है मैथिली और हिंदी। आंसर हो जाएगा हिंदी और उर्दू बिहार की दो जो है ऑफिशियल लैंग्वेज है। बिहार की जो भाषाएं हैं ऑफिशियल लैंग्वेज कौन है? हिंदी और उर्दू। और बिहार में अन्य भाषा भी बोली जाती है जैसे मैथिली, मग, मगधी, मगही, वज्जिका, अंगिका, भोजपुरी। बिहार का एकमात्र भाषा मैथिली को 92 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के एट लिस्ट, एट लिस्ट के 22 भाषाओं में शामिल किया गया है। 22 भाषाओं में शामिल किया गया है। याद रखिएगा, बिरानवा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट कब? 2003 को, जिसमें मैथिली को 8 शेड्यूल के 22 भाषाओं में शामिल किया गया है। याद रखिएगा, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के उद्योग मंत्री कौन है? ऑप्शन ए है संजय कुमार झा, बी है सैयद शाहनवाज हुसैन, सी है श्रवण कुमार, डी है मदन सहनी। बताइए दोस्तों, बहुत बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये। तो आंसर हो जाएगा बी, सैयद शाहनवाज हुसैन वर्तमान में बिहार के उद्योग मंत्री है और ये दो हज़ार, 2000 से 2004 तक केंद्र में मिनिस्टर भी थे और अभी वर्तमान में बिहार में उद्योग मंत्री हैं। संजय कुमार झा अभी को कौन सा मंत्रालय मिला है? जल संसाधन मंत्रालय। श्रवण कुमार ग्रामीण विकास मंत्री, श्रवण कुमार को ग्रामीण विकास मंत्री, मदन सहनी को समाज कल्याण मंत्री है ये, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन पर्यटन मंत्री है? ऑप्शन ए है नारायण प्रसाद, बी है मोहम्मद जमा खान, सी है जनक राम, डी है जयंती राज। आंसर हो जाएगा ए, नारायण प्रसाद वर्तमान में बिहार के पर्यटन मंत्री हैं। अब मोहम्मद जमा खान क्या है? अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री हैं ये। जनक राम कौन क्या है? क्या भूमि विज्ञान मंत्री है ये। और जयंती राज जो है ग्रामीण निर्माण मंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री है? ऑप्शन ए है सुभाष सिंह, बी है नितिन नवीन, सी है संजय सुमित कुमार सिंह, डी है सुनील कुमार। बताइए, तो आंसर हो जाएगा सी, सुमित कुमार सिंह वर्तमान में विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री है। सुभाष सिंह क्या है? सहकारिता मंत्री, सहकारिता ministry of cooperative. Nitin Nabin जो है सड़क निर्माण मंत्री है। और सुनील कुमार क्या है अभी? Ministry of excise prohibition and registration मंत्री है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन पर्यावरण और वन मंत्रालय से संबंधित है? ऑप्शन ए है सम्राट चौधरी, बी है लेसी सिंह, सी है नीरज कुमार सिंह, डी है प्रमोद कुमार। आंसर हो जाएगा सी, नीरज कुमार सिंह वर्तमान में पर्यावरण और वन मंत्रालय के जो मंत्री हैं। और नीरज कुमार सिंह आप सभी जानते हैं, सुशांत सिंह राजपूत के ये भाई हैं, कजन ब्रदर हैं। सुशांत सिंह राजपूत जिनका दो साल पहले मौत हो चुका है। सम्राट चौधरी ये कौन है? पंचायती राज मंत्री हैं। लेसी सिंह कौन है? खाद्य मंत्री हैं। और प्रमोद कुमार कौन है? गन्ना मंत्री। लेसी सिंह खाद्य मंत्री, सम्राट चौधरी जो है पंचायती राज मंत्री और प्रमोद कुमार जो है गन्ना मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के शिक्षा मंत्री कौन है? ऑप्शन ए है रेणु देवी, बी है विजय कुमार चौधरी, सी है संतोष कुमार सुमन, डी है जीवेश कुमार। आंसर है बी, विजय कुमार चौधरी वर्तमान में बिहार के शिक्षा मंत्री है। रेणु देवी वर्तमान में बिहार के जो है डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं। वर्तमान में बिहार में दो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, एक जो है रेणु देवी हैं और दूसरे तारक किशोर प्रसाद हैं। संतोष कुमार सुमन को कौन सा मंत्रालय मिला है? लघु सिंचाई एस सी एस टी कल्याण मंत्रालय के मंत्री हैं ये। और जीवेश कुमार को मिनिस्ट्री ऑफ श्रम, लेबर और IT इनके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त, वाणिज्य कर, शहरी विकास और आवास मंत्रालय निम्नलिखित में से किसके पास है? ऑप्शन है तारकिशोर प्रसाद, बी है शीला कुमारी, बी है सी है विजेंद्र प्रसाद यादव, डी अशोक चौधरी।
आंसर हो जाएगा तारकिशोर प्रसाद। तारकिशोर प्रसाद के पास वित्त, वाणिज्य कर, शहरी विकास और आवास मंत्रालय है और वर्तमान में बिहार के डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी हैं और इनके पास पशुपालन और मत्स्य पालन जैसे विभिन्न मंत्रालय भी हैं। पशुपालन, मत्स्य पालन जैसे जो मंत्रालय थे वो वीआईपी के फाउंडर जो थे, वीआईपी पार्टी के, विकासशील इंसान पार्टी के जो फाउंडर थे मुकेश सहनी, उनके पास था। मगर इन पार्टी के तीन एमएलए बीजेपी में चले गए और ये पद, ये ये जो मंत्री, इनके पास जो मंत्रालय था वो अब जो है किसके पास आ गए हैं? तारकिशोर प्रसाद जी उनको देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के मुख्यमंत्री होने के अलावा नीतीश कुमार के पास निम्नलिखित में से कौन सा अन्य मंत्रालय है? ऑप्शन ए है घर, बी है कैबिनेट, सी है सतर्कता, डी है उपरोक्त सभी। घर, होम, होम मिनिस्ट्री। तो आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मुख्यमंत्री होने के अलावा कैबिनेट, सतर्कता और होम मिनिस्ट्री सभी इनके पास है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के सभी राशन कार्ड धारक परिवारों को कितनी राशि तक मुफ्त इलाज मिलेगा? ऑप्शन ए है छह लाख, बी है चार लाख, सी है पाँच लाख, डी है दो लाख। आंसर हो जाएगा सी, पाँच लाख। बिहार के सभी राशन कार्ड धारक परिवारों को पाँच लाख तक का मुफ्त इलाज मिलेगा। इसकी घोषणा 24 मार्च 2022 को बिहार विधानसभा में की गई थी। 24 मार्च 2022 को बिहार सरकार अपने खर्च से सभी राशन कार्ड धारक परिवारों को मुफ्त में इलाज करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यायमूर्ति विनोद कुमार सिन्हा निम्नलिखित में से किस आयोग के अध्यक्ष है? ऑप्शन ए है बिहार लोक सेवा आयोग, बी है बिहार राज्य विधि आयोग, सी है बिहार पिछड़ा जाति आयोग, डी है बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग। आंसर हो जाएगा डी, विनोद कुमार सिन्हा वर्तमान में बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? आर के महाजन। बिहार राज्य विधि आयोग के अध्यक्ष कौन है? अंजना मिश्रा। बिहार पिछड़ा जाति आयोग के अध्यक्ष कौन है? संजय कुमार। राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन बनता है? हाई कोर्ट के वर्तमान, वर्तमान या रिटायर्ड न्यायाधीश या रिटायर्ड जज। ह्यूमन राइट्स, राष्ट्रीय मानवाधिकार, नेशनल राष्ट्रीय मानव human rights NHR, national human rights के अध्यक्ष कौन बनता है? सुप्रीम कोर्ट के retired chief justice of India. तो अभी वर्तमान में कौन है दोस्तों? अरुण कुमार मिश्रा। अरुण कुमार मिश्रा अभी जो है नेशनल ह्यूमन राइट्स राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष है अरुण कुमार मिश्रा।
यह अधिकार आयोग कब बना था? उन्नीस सौ तिरानवे एक्ट के तहत जो है इन दोनों का गठन हुआ था, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और राज्य मानवाधिकार आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीआईपी विधायकों के शामिल होने से पहले बिहार में भाजपा के कुल कितने विधायक पहले से मौजूद थे? ऑप्शन ए है 74, बी है 75, सी है 76, डी है 77। आंसर बताइएगा, पहले से मौजूद थे क्वेश्चन पूछ रहा है, तो आंसर क्या हो जाएगा? 74, ए नंबर। अब वर्त अब कितना हो गया? तीन मिलने से वीआईपी के, विकासशील इंसान पार्टी के, तो हो जाए हो गया 77। पिछले मंथ में आरजेडी में एआईएमआईएम के चार विधायक मिले, तो टोटल विधायकों की संख्या आरजेडी की कितनी हो गई? 80। बिहार में अभी सबसे बड़ी पार्टी कौन है? तो आरजेडी, इसको याद रखिएगा। और बिहार विधानसभा का टोटल स्ट्रेंथ क्या है? 243। सरकार बनाने के लिए 122। वर्तमान एनडीए के पास कितनी मेजोरिटी है अभी, कितना एमएलए का सपोर्ट है? तो 127। आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके BPSC Prelims एग्जाम के प्रिपरेशन में यह काफ़ी हेल्पफुल होगा। हमें, आप हमें फीडबैक जरूर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि बीपीएससी एग्जाम के प्रिपरेशन से जुड़े वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you, all the best for your exam.